गुड मार्निंग माई डियर स्टुडेंट्स टूडें वी विल लर्न डेस्मेल आज हम लोग दस्मलो के विशे में पढ़ेंगे तो देखिये decimal fraction दस्मलो भिन्द तो आप देखिये 0.2 बेटा 0.2 अगर इसको हम नंबर में लिखते हैं वर्ड में लिखते हैं तो देखिये point यहां देखिये लिखा भी गया है 0.2.2 यहां देखिये 0.25 यहां देखिये 0.03 तो इस तरह से हम इसका वह चारण करते हैं अब आपको बताना यह है point के right इसे कोई भी नंबर है वेटा 3.25 3.25 अब ऐसे आप यहां देख रहे हैं 3.25 यह बेटा 1 का 2 पार्ट है 1 का 10 का 2 पार्ट है यह इसको बेटा 10 काते है ती इं यह पार्ट है दूसरा भाग है 5 इसको बेटा 100 थैं इस पेलिंग 100 आप लिखते हैं याच यो यन डी आर एडी हंडर थो टी याच याच यह हंडर्थ का अर्थात हंडर्ड का यह देखें हंडर्थ का पांचमा भाग होता है हंडर्थ का पांचमा भाग अर्थात सव का पांचमा भाग पांचमा हिस्सा इस तरह से हम पॉइंट को दस्मलों को यह देखें हिंदी पे कहते हैं तीन दस्मलों दो पांच तीन दस्मलों इसको मेंटा हम 20 नहीं कर सकते यह हम 3.25 नहीं कर सकते क्यों क्योंकि यह 10 का 2 पार्ट है और यह 100 का 5 पार्ट है इसलिए इसको हम जब भी पढ़ते हैं तो पाइंट के राइड जो पाला अंक होता है वह बेटा 10 अर्था 10 का यहां देखिए 2 पार्ट है और यह 5 जो है यह 100 का 100 का 5 पार्ट है मने 100 का पाचवा भाग और यह 10 का दूसरा भाग इसका मतलब हुआ किसी भी बस्त को 10 पार्ट में डिवाइड किया गया कितने पार्ट में 10 पार्ट में डिवाइड किया गया और इसमें 2 पार्ट लिया गया इसको कहते हैं बेटा 0.2 तो देखे अब जैसे 0.5 इसको बेटा आप लाइबोर्ड पर देख रहे हैं यह बेटा किसी भी इसका और्थ हुआ किसी भी वस्त का 10 पार्ट किया गया कितना पार्ट 10 पार्ट किया गया उसमें 5 पार्ट लिया गया अर्थात जब इसको और फ्राइक्शन में कर्वड करेंगे तो यह हो जाएगा 5 यह देखे पॉइंट के बाद पहला उंक है यह 10 था है क्या है 10 था तो 10 अपान 10 5 उन जा 5 5 टू जा 10 is called 2 1 upon 2 it's called 2 1 upon 2 क्यों इसमें upon 10 किया गया क्योंकि यह पॉइंट के बाद 10th होता है और अकेले के बाद 5 ही है इसलिए यहां 5 पॉइंट किया जाएगा जैसे पॉइंट टू फाइव पॉइंट टू फाइव तो बेटा यहां देखे 10th 100th इस तरह से यह 25 पॉइंट हुआ अभी इसको आप 25 25 4 जा 100 इस तरह से यह 25 पॉइंट हुआ इसको आप 4 इसी प्रकार से पॉइंट 1 25 देखें 10th 100th 1000th तो इसको लटो 1 25 अपान 1000 अब इसको आप सिंप्लेस्ट फॉर्मे कर सकते हैं अब इसको जब आप सिंपल में करेंगे तो क्या आएगा इसको इसको आप इसको आप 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 तो इसको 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 तो है पॉइंट को फ्रैक्शन में हम चेंज करते हैं तो जैसे अभी आपको बताए गया जैसे पॉइंट 0.02 अब आप यहां देख रहे हैं कि 10th 100th 10th 100th is equal to 2.100 2.100 2 1s are 2 2 5s are 10 is equal to 1 upon 50 is equal to 1 upon 50 इस तरह से हम पॉइंट को फ्रैक्शन में कानवर्ट करते हैं चेंज करते हैं तो बेटा आप पॉइंट के बिशे में जान गए होंगे कि पॉइंट के राइट जो भी नंबर होता है पहला नंबर वह 10th होता है उसके बाद का जो नंबर होता है वह जैसे यहां पर एह 100th होता है और इसके बाद देखिए 1 2 5 10th, 100th, 1000th इस तरह से हम अपान 10, अपान 100, अपान 1000th करते हैं अब आगे हम चलते हैं जैसे किसी भी fraction को हम point में कैसे change करते हैं किसी भी fraction को हम point में कैसे change करते हैं जैसे 2 अपान 5 2 upon 5 को point में change करना है तो बेटाई इसमें numerator divided by denominator numerator divided by denominator 1, sorry यहाँ 2 है 2 divided by 5 अब देखिए 2 is smaller than 5 2 छोटा है किस से? 5 से तो बेटा हम यहाँ पहले point ले लेते हैं पहले 0 जा ले जाते हैं 5 0 जा 0 2 आया अब बेटा हम point बढ़ाते हैं 5 4 जा यहाँ 0 लिया 5 4 20 देखिए इस डिवाइड हो गया इसको लटो 0.4 इसको आप point 4 भी लिख सकते हैं point 4 भी लिख सकते हैं इसी तरह से बेटा है किसी भी fraction का जाहे वो इंप्रापर fraction में हो जाहे प्रापर fraction वो हो जब हम point में change करते हैं तो numerator divide by denominator जैसे जैसे मिक्स फ्राइक्टां टू होल वन अपान 5 इसको लटो 5 तूजा 10 1 11 अपान 5 देखिए यह मिक्स प्राइक्टां था इसको प्रापर इंप्रापर fraction में आपने convert किया अब इसको वेटा point में change कर सकते हैं आपको बता गया numerator divide by denominator divide by denominator 5 तूजा 10 5 तूजा 10 आपने इसको subtract किया 1 अब देखिए 1 is smaller than 5 तो प्राइटा point हम ले लेंगे point लेने के बाद हम यहाँ 0 बढ़ा लेते हैं 5 तूजा 10 इस तरह से आपका answer 2.2 2.2 इस तरह से हम fraction को point में change करते हैं और इसके पहले आपको बता गया हम point को कैसे fraction में convert करते हैं हैं नेक्स्ट वीडियो में आपको हम ओडी मास बताएंगे सिखाएंगे और इसके लिए थे थे थैंक यू